हेलो फ्रेंड्स, Durga kitchen में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज लेके आई हूँ meethi mathri की ये recipe, जो कि आप करवा चौथ पे ख़ास इस मौके पे बना सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी बनती है। जिस तरीके से मैंने इसे बनाया है, तो आपको अगर मेरी video पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा like कीजिएगा, शेयर कीजिए और Durga kitchen को ज्वाइन नहीं किया तो दोस्तों वो भी ज़रूर कीजिए। तो Durga kitchen की ओर से आप सभी को करवा चौथ की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो चलिए बनाते हैं दोस्तों ये मीठी सी मठरी। इसे मैंने किस तरह से बनाया है देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी ये मैदा ली है। मैदे को मैंने एक बाउल में डाल दिया है जिसमें हम इसका डो बनाएँगे। तो अब यहाँ मैंने तीन चम्मच कोकोनट पाउडर लिया है। इससे टेस्ट बहुत ही गजब का आएगा दोस्तों। आप मेरे इस तरीके से बना के देखिए। डेढ़ चम्मच मैंने यहाँ पे घी लिया है इसे मोयन के लिए, जिससे हम ये घी डालेंगे ना तो हमारी जो मठरी है काफ़ी खस्ता बनेंगी और टेस्टी बहुत ही ज़्यादा बनेंगी। तो दोस्तों आपको मेरी ये video पसंद आए ना तो प्लीज़ दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा like कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरा चैनल यानी Durga kitchen को ज्वाइन नहीं किया वो भी ज़रूर कीजिए दोस्तों। तो मैंने इस तरह से मैंने इसे मिसलते हुए मोयन डाला था, जो घी डाला था उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और बस थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका सॉफ्ट सा डो लगा के तैयार कर लेंगे। तो बस इस तरह से मैंने इसे बनाया है दोस्तों। अगर आप चाहें तो आप इसमें चीनी भी डाल सकते हैं, पिसी हुई चीनी, लेकिन मैं इसे चाशनी के साथ बनाऊंगी ना तो बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो बस क्या करेंगे दोस्तों, अब बना लेते हैं हम इसकी चाशनी, क्योंकि डो मैंने लगा लिया है, थोड़ी देर ऐसे ही छोड़ देते हैं। एक कटोरी मैंने चीनी ली है और बर्तन में मैं इसे डाल देती हूँ। उसी के नाप से मैं एक कटोरी इसमें बराबर मात्रा में पानी डाल रही हूँ। एक तार की चाशनी बन जाएगी तो बहुत ही बढ़िया बनेगा ये। साथ ही मैं इसमें एक इलायची डाल देती हूँ इस तरह से इसे खोलते हुए, और आप चाहें तो इसका पाउडर भी डाल दें। बस मैंने इसे ऐसे तोड़ दिया और इसमें डाल दिया। अब क्या करेंगे, मैं हाफ डो ले लेती हूँ जो मैंने मैदा बना के रखी थी, और इसे इस तरह से बेल लेते हैं जैसे हम चपाती बनाते हैं ना, बस उसी तरह से बढ़ा लेंगे इसे चकला बेलन से अच्छे से, और इस तरह से हम इसमें कट लगा देंगे जिससे हमारी मठरियाँ हैं वो फूले ना और अच्छे से अच्छी सी क्रिस्पी होने तक हम इसे सेक लेंगे। इस तरह से कट कर लेते हैं एक गिलास की सहायता से। यहाँ पे दोस्तों आप इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ बना के डायरेक्ट बेल भी सकते हैं, लेकिन मैंने एक बड़ी सी पूड़ी बना के और इसे इस तरह से गिलास से कट किया। इससे होगा क्या कि ये छोटी बड़ी नहीं बनेगी और शेप बहुत ही बढ़िया आएगी, देखने में भी ये सुंदर लगेंगी। तो बस ये बचा हुआ हम उसी में मिक्स कर देंगे और हमारी ये मठरी हमने इस तरह से बना ली है। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है दोस्तों। तो बस इसे क्या करेंगे, एक एक करके हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो बहुत ही बढ़िया ये अच्छे से कलर आएगा ना इसमें, बहुत ही टेस्टी लगेंगी दोस्तों। आप इसे बिल्कुल पेशेंस के साथ फ्राई करें, बहुत ही गजब का टेस्ट आएगा। जो अच्छी सी ये सिक जाएँगी ना, फ्राई हो जाएँगी तो बहुत ही बढ़िया लगती हैं। तो ये देखिए अच्छा सा कलर आ चुका है, बची भी हुई हम इसी तरह से इसे फ्राई कर लेंगे और कुछ ही मिनटों में हमारी ये मठरी तैयार है। अब क्या करेंगे दोस्तों, चाशनी हमारी बन चुकी थी तो चाशनी में हम एक एक करके डुबोते जाएँगे उलट पुलट करते हुए और इसे इस तरह से हल्की सी मिठास आ जाए, ज़्यादा मीठी ना हो दोस्तों क्योंकि ये खाई भी नहीं जाएँगी। तो बस हल्की सी इस पर परत आ जाएगी ना चाशनी की, बहुत ही टेस्टी लगेंगी और काफ़ी क्रिस्पी भी बनी है दोस्तों। तो मेरे इस तरीके से आप ज़रूर बनाइए। करवा चौथ के ख़ास मौके पे आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। और ये देखिए मैंने इसे सारी चाशनी में निकाल के और एक प्लेट में रख ली है। तो बस अब क्या करेंगे, आप पिस्ता हो, जो भी ड्राई फ्रूट आपको पसंद हो वो आप इस पे डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मैं कुछ बादाम डाल देती हूँ, आपको जो भी पसंद हो आप इसमें डाल दें या आप इसके बगैर भी बना लें, ये बहुत ही टेस्टी बनी है। इससे क्या होगा, थोड़ा सा लुक बढ़िया आएगा। तो बस इस तरह से आप एंजॉय कीजिए करवा चौथ के ख़ास मौके पे, या फिर आपका कभी मीठा खाने का मन करे तो झटपट आप इसे बना सकते हैं। तो बस इसे बनाइए दोस्तों और खाइए खिलाइए। और Durga kitchen की ओर से आप सभी को हैप्पी करवा चौथ दोस्तों। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा like कीजिए, शेयर कीजिए और Durga kitchen को ज़रूर ज्वाइन कीजिए। तो मिलते हैं ऐसी एक टेस्टी video के साथ। Thank you.